यह देखी है आभी आया है ओके यह देखो यह जंप मार रहा है बाड़ी गरम रहे इसलिए रनिंग मारने के बाद आप बी आइसे जंप करो क्योंकि है अभी बाड़ी एक दम से रुखने के बाद लॉक हो जाती थोड़ा फार जंप मारने से खुल जाता है अगर आप रिंग करते हो तो इस प्रकार आप बी रीरनिंग के बाद थोड़ा फार जंप बर्क उट कर सकती है जिसी के 지방 होड़ी हमारी लोख नहीं होगी थोड़ी सी ट्रेशिंग अके चलो वर्क आउट अके चलो वर्क आउट है यह हो गया हमारा स्ट्रेशिंग और थोड़ा सा जम्प उसके बाद हम करते हैं वर्क आउट कर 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 दो कर दो कर दो कर दो सपाटे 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 कर देशी सपाटे देखाप करता है वर्काउट से पाईले रनिंग करने का एक पायदा होता है कि हमारी बोड़ी गरम रहती है और गरम बोड़ में वर्काउट करने से हमारी ग्रोथ जल्दी होती है इसलिए आप भी रनिंग कर सकते हो पाईले वर्काउट से नहीं तो बोड़ी गरम करने के लिए आप रसी भी कुद सकते है या कोई फिजिकल वर्काउट यहां मतलब जम्प साइड जम्प आईसी इस प्रकार की वर्काउट भी कर सकते हो कर दो कर दो दोत प्रकाउट कर दोत प्रकाउट प्रके अप्रका अ क्या वर्का वर्काउट